नमस्कार, Money Guru में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं स्वाति रायना। NPS यानी national pension scheme एक ऐसी योजना जिसमें ना सिर्फ आप निवेश करते हैं बल्कि आपको रिटायरमेंट के बाद पेंशन भी मिलती है। बेहतरीन योजना है ये और पिछले एक साल में हमने देखा कि NPS के ग्राहकों में काफी अच्छी बढ़ोतरी भी हुई है, लोगों ने भरोसा किया है इस प्रोडक्ट पर। तो NPS की और क्या खासियत है, NPS में आने वाले समय में और क्या कुछ नया होने वाला है, आपकी तमाम शंकाओं का समाधान NPS से जुड़ा हुआ आज हम करने वाले हैं और आपके सवालों के जवाब खुद आज सुप्रतिम बंदोपाध्याय जी देंगे, जो कि चेयरमैन हैं पीएफआरडीए के। इसलिए सबसे पहले स्वागत करते हैं आज के खास मेहमान सुप्रतिम जी का। सर, बहुत स्वागत है आपका Money Guru में।
धन्यवाद स्वाति जी।
तो हम सुप्रतिम बंदोपाध्याय जी से इस चर्चा की शुरुआत करें उससे पहले आज के शो में क्या खास है उस पर सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं। आज हम शो में जानेंगे NPS क्या है और इसमें निवेश आप कैसे कर सकते हैं, NPS में निवेश करना कितना फायदेमंद है, NPS में निवेश में टैक्स का गणित क्या कहता है, साथ ही पेंशन स्कीम से निकासी की प्रक्रिया क्या है। सुप्रतिम जी, सबसे पहले आपसे यही समझना चाहेंगे, NPS जितना भी हम फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स की बात करते हैं, NPS काफी ज्यादा उभर कर आता है। New pension system, national pension scheme भी इसको कहा जाता है। अगर हम इसके एक मुख्य उद्देश्य की बात करें और जो दर्शक नहीं समझते हैं या नहीं जानते हैं NPS क्या होता है, तो इसकी सबसे बड़ी खूबी आप क्या बताएंगे?
इसके बहुत सारे खूबियां हैं स्वाति जी। और पहले तो मैं आपको फिर से धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप NPS जैसे national pension system जैसे एक बहुत अहम मुद्दा पे आज बातचीत कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग भी अपने कस्टमर्स को, सब्सक्राइबर्स को बताना चाहते हैं कितना बढ़िया स्कीम है। सबसे बढ़िया जो चीज़ है इसमें ये है फ्लेक्सिबिलिटी और कॉस्ट एफिशिएंसी। मतलब ये जो स्कीम है आप अपने हिसाब से अपना इन्वेस्टमेंट चूज़ कर सकते हैं। आप कहाँ इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कितना इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आप चूज़ कर सकते हैं। टैक्स के बारे में मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन इसमें अगर देखा जाए इस हिसाब से तो टोटल इन्वेस्टमेंट का कोई लिमिट ही नहीं है। आप अपने हिसाब से इन्वेस्ट करिए, अपने हिसाब से एसेट कहाँ आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं। अगर आप रिस्क ज़्यादा लेना चाहते हैं तो इक्विटी में ज़्यादा करिए, अगर रिस्क ज़्यादा नहीं लेना चाहते हैं तो बॉन्ड फंड या आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटी फंड में इन्वेस्ट करिए, करके अपना एक कॉर्पस बनाइए आपने फ्यूचर के लिए। और कॉस्ट के हिसाब से अगर देखा जाए, मैं जो बोला कि कोई भी फाइनेंशियल प्रोडक्ट शायद इंडिया में क्यों सारे पृथ्वी में नहीं है जो जिसमें इतना कम कॉस्ट में जो है हम लोग एक फाइनेंशियल प्रोडक्ट मैनेज कर सकते हैं। एक छोटा सा उदाहरण मैं देना चाहूँगा कि अभी तक जो हमारे फंड मैनेजर काम कर रहे हैं, एक बेसिस पॉइंट ये फंड मैनेजमेंट चार्ज के बेसिस पे इन लोग फंड मैनेज करते हैं। एक सीधा उसका उदाहरण ये होगा कि सौ रुपया अगर आप इन्वेस्ट करते हैं, उसके ऊपर सिर्फ एक पैसा फंड मैनेजमेंट चार्ज है। आपको तो पता नहीं वर्ल्ड ओवर कहीं भी इस तरह का आ, मतलब cost efficient financial product available है कि नहीं।
हम्म जी सुप्रदीप जी, आपने बहुत ही आसान भाषा में बताया कि इतना सिंपल, इतना महत्वपूर्ण प्रोडक्ट है जिसमें पेंशन की सुविधा भी है और निवेश का अपना फायदा भी है। अब जैसे जैसे हमने पिछले एक वर्ष में देखा, आपको भी लगभग इतना ही वर्ष हुआ इस पूरी प्रक्रिया में भागीदार बनने का और उसको लीड करने का। ये आपसे समझना चाहते हैं कि कोविड के समय हमने देखा लोगों को दिक्कतें तो जरूर हुई, लेकिन NPS पर भरोसा भी बढ़ा है। खास तौर पर जब डिजिटल दुनिया हुई है तो इसमें NPS ने कैसे अपने ग्राहकों के लिए NPS में निवेश करना या फिर अगर जो उनको यूनिक आईडी नंबर मिलता है ई प्राण के जरिए उसको आसान बनाए, एक यूजर फ्रेंडली एक्सपीरियंस के तौर पर NPS या पीएफआरडीए ने क्या कदम उठाए हैं?
ये आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया स्वाति जी, क्योंकि आज जो है पूरा दुनिया जो है डिजिटल बन गया और कोरोना के दौरान जो रेस्ट्रिक्शंस बहुत था मूवमेंट के ऊपर, आप जानते हैं लोगों को एक जगह से दूसरे जगह जाना में काफ़ी तकलीफ़ होता था और हमारे जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स है मोस्टली है बैंक्स, तो बैंक में जाना फिर जाके अपना NPS के खाता खोलना बहुत ही तकलीफ़ था। तो इसीलिए हम लोग जो है हमारे डिजिटल चैनल जो है ई NPS का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल इस साल में किया है। और देखा जाए तो अभी तक जो लेटेस्ट डेटा हमारा अवेलेबल है इस साल करीब साढ़े पाँच लाख नया कस्टमर हमारे यहाँ ज्वाइन किया है सिर्फ NPS में, और उसमें करीब करीब 80 प्रतिशत जो है इन लोग डिजिटल चैनल के थ्रू अपना अकाउंट ओपन किए हैं। ऑलमोस्ट साढ़े चार लाख नया अकाउंट जो आया वो डिजिटल चैनल के थ्रू आया। घर में बैठ के अपने सुविधा के अनुसार लोग अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, अपने पैन पैन अपने पैन और बैंक अकाउंट के थ्रू या अपने आधार, अगर वो आधार नंबर शेयर करना चाहते हैं तो आधार इसके थ्रू ई साइन करके वो अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वो उन्होंने वो अकाउंट भी ओपन किया, काफ़ी ज़्यादा अकाउंट ओपन किया। और आज भी जो रेगुलर जो डेटा आ रहा है तो हमने देखा कि ज़्यादातर लोग ये डिजिटल चैनल ही यूज़ कर रहे हैं।
जब पूरी एक केवाईसी की प्रक्रिया होती है सर, ये समझना चाहेंगे जो एनरोल किया जाता है NPS के लिए, आपने बताया कि ई प्राण से कितना ज़्यादा आसान हुआ है, डिजिटल प्रक्रिया हुई है तो कॉस्ट एफिशिएंट भी हुआ है और ईमेल के जरिए आपको प्राण नंबर जो होता है उसके साथ साथ बाकी सारी जानकारी भी मिल जाती है, किट बेसिकली उनको मिल जाता है। आ, किसी को एनरोल अगर करना है, अगर मानिए फिजिकली भी जाना है, जो जितनी भी जानकारी प्रोवाइड करनी होती है किसी ग्राहक को, उसमें आ, उनको क्या ध्यान में रखने की जरूरत है?
एक तो है उनको ये ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है कि उनको अकाउंट ओपन करने के लिए अगर वो फिज़िकली जा रहे हैं तो अपने कोई भी आज जो बैंक है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर बैंक हो, चाहे पब्लिक सेक्टर बैंक हो, इवन चाहे रीजनल रूरल बैंक्स हो, आरआरबीज़ हो, ये सारे जो है हमारे आ, मतलब पीओपी हैं, पॉइंट्स ऑफ प्रेजेंस, जो कि हमारे डिस्ट्रीब्यूशन चैनल है, तो इनके थ्रू जाके वो अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उनका जहाँ भी बैंक अकाउंट है वो जाके वहाँ अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अभी इस सब के साथ स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है, पेमेंट बैंक, इन लोग में से भी काफ़ी लोग हमारे आ, ये लिया है, लाइसेंस लिया है, तो इनके यहाँ जाके उन लोग अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ज़रूर उनको अपने पास रखना पड़ेगा अपने केवाईसी डॉक्यूमेंट्स, चाहे वो आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, ये सारे चीज़ उनके पास रखना पड़ेगा। फ़ोटोग्राफ्स उनको देना पड़ेगा, दो फ़ोटोग्राफ चाहिए, और उसके बाद जो है अकाउंट अब वो ओपन कर सकते हैं। एक छोटा सा फॉर्म है, वो फॉर्म फिलअप करके वो अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं अपने बैंक के ज़रिए।
जी, तो बेसिकली केवाईसी की प्रक्रिया पूरी करके आसानी से NPS का अकाउंट खोला जा सकता है। अब तो डिजिटल भी सुविधा उपलब्ध है, जैसा सुप्रतिम जी ने बताया हमें। सर ये बताइए कि पिछले एक साल में जैसा आपने कहा कि लोगों में रुचि बढ़ी है जब से ऑनलाइन भी पूरी ये प्रक्रिया हुई है, अगर हम कुछ आंकड़ों के जरिए आपसे समझे, एक तो NPS हो गया और दूसरी अटल पेंशन योजना भी है, इन दोनों ही ग्राहकों का एक तो पूरे इस प्रोडक्ट के प्रति भरोसा और जो नए ग्राहक है जो इस पूरी स्कीम से जुड़े हैं वो उसमें कितना ज्यादा इजाफा हुआ है, अगर हम कुछ आंकड़ों के जरिए आपसे समझें।
जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि NPS में करीब साढ़े पाँच लाख नए लोग आए हैं। जहाँ तक एपीवाई का सवाल है, एपीवाई एक गारंटेड pension scheme है जिसमें एक हज़ार से लेके पाँच हज़ार तक गारंटेड पेंशन कोई भी ले सकते हैं। सिर्फ उसमें एक कंडीशन है, उनकी एज जो है 18 से 40, मतलब 18 से 40 के बीच में होना चाहिए। और कोई भी जाके अपने बैंक अकाउंट के थ्रू ये अकाउंट ओपन कर सकते हैं और उसमें एक स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन होगा और हर महीना एक सर्टेन डेट में उनका कंट्रीब्यूशन जो है वही अपने बैंक अकाउंट से एडजस्ट किया जाता है। तो अटल पेंशन योजना में हम लोग काफ़ी ज़्यादा उत्साह देखे हैं इस दौरान और उसमें करीब करीब आपके सत्तर लाख लोग जो हैं नया ग्राहक जुड़े हैं और टोटल दोनों मिला के अगर देखा जाए करीब 75 लाख नया कस्टमर हमारे पास इस साल आए हैं NPS में और एपीवाई दोनों मिला के।
ओके सर, तो नंबरों में काफी अच्छा इजाफा देखने को मिला है अगर NPS की बात करें अटल पेंशन योजना में भी। अब कुछ दर्शकों के ऐसे सवाल है सर जो वो आपसे जानना चाहते हैं और समझना चाहते हैं कि उनके लिए जो पूरा अकाउंट ऑपरेट करना है या उसको जारी रखना कितना आसान है। मसलन साठ साल की उम्र किसी की हो गई है, साठ साल तक का बेनिफिट तो डेफिनेटली मिलता ही है NPS में, क्या उसके बाद भी कोई अपना NPS अकाउंट जारी रख सकता है?
हाँ, एक्चुअली हम लोग ने ये पहले से ही ये उनको ये बेनिफिट दिया था कि अगर कोई चाहते हैं कि 60 साल में अपना अकाउंट बंद करके एनुइटी चालू ना करें तो उनके लिए और 10 साल का टाइम हम लोग देते हैं कि 70 साल तक कोई अपना अकाउंट चला सकते हैं। क्योंकि कोई अगर सोचे कि रिटायरमेंट के साथ साथ मेरा ग्रेचुटी का पैसा मिल सकता है, मेरा लीव एनकैशमेंट का पैसा मिल सकता है और थोड़ा डिपॉजिट कहीं था उसका पैसा मिल सकता है, तो अभी तुरंत 60 साल में हमारा पेंशन का ज़रूरत नहीं है, तो वो उनको डिफ़र कर सकते हैं और 60 साल से 70 साल तक वो अकाउंट डिफ़र कर सकते हैं। इसके मतलब ये नहीं कोई अगर डिसीजन लिया कि 60 साल में मेरे को कंटिन्यू करना है को मजबूरन उनको 10 साल चलाना पड़ेगा। बीच में अगर दो साल के बाद भी वो बंद करना चाहते हैं अपना अकाउंट तो बंद कर सकते हैं। बंद करके 60 प्रतिशत जो है पूरा जो जमा पूंजी है उसका जो है इकट्ठा फ्री ऑफ टैक्स वो कम्यूटेशन ले सकते हैं। बाकी 40 प्रतिशत जो है उसका एक पेंशन उनको दिया जाएगा। ऐसा किया जा सकता है।
जी सर, एक और बात समझना चाहेंगे आपसे कि कोई भी ग्राहक अगर निवेश करना चाहे NPS में तो मैक्सिमम वो कितनी बार एक तो निवेश कर सकते हैं, दूसरा फाइनेंशियल ईयर खत्म होने से कितना पहले NPS में टैक्स बचत के लिए निवेश किया जा सकता है, क्योंकि लास्ट मिनट टैक्स बचाने के कई सारे ऐसे ग्राहक होते हैं जो ये जानना चाहते हैं कि हम लास्ट मिनट टैक्स सेविंग कहाँ कर सकते हैं। क्या NPS ऐसा प्रोडक्ट है जो लास्ट मिनट टैक्स सेविंग के लिए परफेक्ट माना जाता है?
हाँ, आप कर सकते हैं, ज़रूर कर सकते हैं। एक पहले जो आपका क्वेश्चन था कि कितना बार कर सकते हैं, इसमें कोई लिमिटेशन नहीं है, जितना बार वो चाहे वो कर सकते हैं। लेकिन हमारा सजेशन होगा कि वो प्लान करके इसमें इन्वेस्ट करें, क्योंकि जितना बार वो करेंगे उसमें उनको ट्रांजैक्शन कॉस्ट एक लिया जाता है। क्योंकि ये ट्रांजैक्शन कॉस्ट बहुत ही कम है, थ्री रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे, सेवेंटी फाइव पैसे पर ट्रांजैक्शन, लेकिन फिर भी वो पैसा वो क्यों दे बार बार। तो इसीलिए बेस्ट जो है कि वो एक डिसाइड करके तीन बार, चार बार, छः बार, जितना बार भी हो वो उतना बार ही वो कंट्रीब्यूट करे। दूसरा जो है इनकम टैक्स का कि लास्ट मोमेंट कब तक वो कर सकते हैं। नॉर्मली जो सीबीडीटी के साथ भी हमारी बात हुई थी कि अगर उनके अकाउंट से वो पैसा निकाल गया और NPS में आके डिपॉजिट हो गया तो उनके लिए ये माना जाएगा। हो सकता है कि प्रयाण एक दिन बाद भी उनका इशू हो गया हो, तो लास्ट मोमेंट तक जाके जो है लोग पैसा इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। लेकिन उनको ये देखना पड़ेगा कि उनके बैंक अकाउंट से पैसा थर्टी फर्स्ट मार्च के अंदर ही निकल जाए, ये उनको ज़रूर देखना है।
बिल्कुल सर, और एक छोटे से ब्रेक का वक्त हो गया है। काफ़ी महत्वपूर्ण और जानकारी वर्धक चर्चा आपके साथ हो रही है NPS को लेकर। निश्चित रिटर्न वाली pension scheme पर पीएफआरडीए बहुत ही गंभीरता से विचार कर रही है। इस पर भी आपसे चर्चा करेंगे कि योजना क्या है और ये कैसा प्रोडक्ट, अनोखा प्रोडक्ट हो सकता है ग्राहकों के लिए। जारी रहेगी ये चर्चा, देखते रहिए Money Guru. Money Guru में आज हम बात कर रहे हैं NPS यानी national pension scheme की। हमारे साथ खुद पीएफआरडीए के चेयरमैन सुप्रतिम बंदोपाध्याय हैं। सुप्रतिम जी से हम समझ रहे हैं कि आखिरकार NPS जो है वो कैसे फायदेमंद है ग्राहकों के लिए और इसके फायदे और गिना रहे हैं। अब इनफैक्ट हम टैक्स की सर बात करेंगे और NPS पर जो टैक्स के नियम है थोड़ा सा आपसे बारीकी से समझना चाहती हूँ, क्योंकि अगर कोई एटीसी के अंडर डेढ़ लाख रुपए तक की जो टैक्स छूट चाहता है, उसमें NPS की खूबी ये होती है कि पचास हजार की अतिरिक्त टैक्स छूट भी वो ले सकते हैं। कुल दो लाख का टैक्स का फायदा NPS के साथ जोड़कर उन्हें मिल सकता है। कुछ और टैक्स के फायदों की अगर NPS में बात करें तो किसी ग्राहक को कैसे फायदा हो सकता है?
एक तो जैसे आपने बताया कि एटीसी में जो टैक्स बेनिफिट है उसके ऊपर भी जाके under section eighty C C D one B पचास हज़ार का एक एक्सक्लूसिव टैक्स बेनिफिट सिर्फ NPS के लिए रखा गया है। तो हम लोग देखते हैं अभी जैसे मार्च महीना में लास्ट डेज़ में बहुत सारे लोग ये टैक्स बेनिफिट लेने के लिए अपना NPS अकाउंट खोलते हैं। ये छोड़ के बाकी जो मेजर टैक्स बेनिफिट है एक्युमुलेशन फेज़ में, क्योंकि एक NPS चूंकि ये अपने रिटायरमेंट के साथ जुड़ा हुआ है तो ये एक लॉन्ग टर्म प्रोडक्ट है, कभी 20, 25, 30 साल तक चल सकता है। तो इस दौरान इस अकाउंट में जो बढ़ोतरी होगा, जो एक्युमुलेशन होगा, वो एक्युमुलेशन भी पूरा टैक्स फ्री है। तो एंट्री स्टेज में टैक्स फ्री, एक्युमुलेशन स्टेज में टैक्स फ्री, और जब विड्रॉल करेंगे 60 इयर्स के बाद 60% जो कम्यूटेशन मिलता है, इकट्ठा जो है लामसाम पैसा मिलता है, ये भी अभी गवर्नमेंट ने टैक्स फ्री किया है। तो देखा जाए तो ये एक ट्रिपल ई टाइप का स्कीम है और बाकी जो 40% है उसको एनुइटी में हम लोग कन्वर्ट करते हैं। ये कन्वर्शन प्रोसेस में भी आ, कोई टैक्स नहीं लगता है। तो देखा जाए तो मैंने जैसे बोला एक एग्जेम्प्ट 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 टाइप का स्कीम है और जिसमें तीनों स्टेज में कंट्रीब्यूशन, एक्युमुलेशन और विड्रॉल तीनों स्टेज में टैक्स का बेनिफिट मिलता है।
हम्म।
तो मेजॉरिटी ये जो है इसका बेनिफिट है। और जहाँ तक जब एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करते हैं अपने एम्प्लॉय के लिए, तो अगर ये कंट्रीब्यूशन 10% ऑफ बेसिक और डीए के अंदर सीमित है, तो चाहे जो भी वो कंट्रीब्यूट करेंगे वो 80 सी सी डी टू के अंदर पहले तो ये ऐड हो जाता है एम्प्लॉय के हाथ में परक्विजिट के हिसाब से, लेकिन फिर से इसको 80 सी सी डी टू में इक्विवेलेंट अमाउंट का छूट मिल जाता है, ताकि एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन भी टोटली टैक्स फ्री हो जाता है। ऑफ कोर्स अभी लास्ट ईयर से एक नया रूल लागू हुआ, तो उसमें बोलते हैं कि NPS, पीएफ और सुपर एन्यूशन तीनों मिला के अगर एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन साढ़े सात लाख से ज़्यादा हो तब जो है इसमें टैक्स का आ, कुछ इफेक्ट आएगा।
जी। हम्म।
लेकिन ये जो है हाईएस्ट सैलरी क्लास के लिए एप्लीकेबल है, मोर और लेस जो मिडिल इनकम ग्रुप है और लोअर इनकम ग्रुप है इनके लिए इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। तो देखा जाए तो चारों तरफ से जो है इनके NPS का जो टैक्स बेनिफिट है, एक्सक्लूसिविटी बहुत सारे हैं, क्योंकि दूसरा कोई भी सुपर एन्यूशन प्रोडक्ट में अगर आप विथड्रॉ करते हैं तो ओनली वन थर्ड यानी कि thirty three and one third percent तक टैक्स बेनिफिट मिलता है, जहां इधर सिक्सटी परसेंट तक टैक्स बेनिफिट मिलता है विथड्रॉल स्टेज में।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
जी सर, टैक्सेशन के लिहाज से तो आपने खूबियां गिनाई, अगर हम रिटर्न के लिहाज से भी समझें तो NPS मानिए यूलिप के मुकाबले या किसी और प्रोडक्ट के मुकाबले जोखिम और रिटर्न के मामले में कैसे बेहतर माना जाता है और किस तरीके का रिटर्न अब करंट फिस्कल ईयर में एक्सपेक्ट करना चाहिए ग्राहकों को?
अभी जैसे रिटर्न के हिसाब से तो ज़रूर देखना है, क्योंकि कोई भी स्कीम जितना भी कॉस्ट एफिशिएंट हो, जितना भी टैक्स एफिशिएंट हो, कम से कम रिटर्न तो लोग जानना चाहेंगे कि कितना रिटर्न मिला। अभी ये देखिए मार्केट रिलेटेड स्कीम है तो अगले दिन क्या होगा इसके लिए कुछ गारंटी देना तो मुश्किल है, लेकिन हम आपको जो बता सकते हैं कि हमारा ट्रैक रिकॉर्ड क्या है। अभी अगर हमारे इक्विटी फंड का ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे, ये ट्रैक रिकॉर्ड करीब करीब 12 साल की है, क्योंकि 2009 मई महीना से ये इक्विटी प्योर इक्विटी फंड्स जो है चालू हुआ था। तो 12 साल का अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो करीब 12 परसेंट के थोड़ा ज़्यादा रिटर्न ऑन एन एवरेज, इसको हम लोग सी ए जी आर कहते हैं, कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट जो है हम लोग ने दिया है। और सेफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए, सेफ्टी को मानते हुए, क्योंकि हमने सिर्फ हमारे पेंशन फंड मैनेजर्स को अलाउ किया जो फ्यूचर्स एंड ऑप्शन सेगमेंट में जो इक्विटी है सिर्फ उसमें इन्वेस्ट करने के लिए। तो अगर ये देखा जाए कि ये एक लिमिटेड इन्वेस्टमेंट यूनिवर्स के अंदर काम करते हुए भी ये लोग 12 परसेंट के ऊपर रिटर्न दिया और वो भी 12 साल पीरियड में, तो मेरे हिसाब से ये तो बहुत ख़राब नहीं है। और ये यूलिप के साथ कंपेरेबल है अगर रिटर्न देखा जाए। इवन हमारे गवर्नमेंट सिक्योरिटी फंड जो है जिसमें 100 परसेंट गवर्नमेंट सिक्योरिटी इन्वेस्टेड है, इसका भी 12 साल का अगर रिटर्न देखा जाए तो करीब 9.6 परसेंट है। और corporate bond fund, that is another major fund, fixed income fund, उसमें भी 9.9 परसेंट का 12 साल में रिटर्न आया है। और अगर इक्विटी का पाँच साल का रिटर्न देखेंगे तो ये तो और भी अच्छा है, 14.34 परसेंट, और लास्ट तीन साल का देखेंगे तो ट्वेल्व एंड हाफ परसेंट। तो जैसे मैंने बताया यूलिप जैसे है ये भी मार्केट रिलेटेड स्कीम है, इसमें उतार चढ़ाव ज़रूर है, लेकिन एक लॉन्ग टर्म का अगर इन्वेस्टमेंट पर्सपेक्टिव आप ले लेंगे या हमारे इन्वेस्टर ले लें तो उनके लिए ये डिसीजन लेना ठीक रहेगा कि over a long period of time क्या इन्वेस्टमेंट वो करें और कहाँ इन्वेस्ट करें, कौन सा फंड में इन्वेस्ट करें और किस तरह का रिटर्न उनको मिल सकता है।
जी सर। जी सर। हम्म हम्म और सर आपसे आखिर में ये समझना चाहते हैं कि निश्चित रिटर्न वाली pension scheme पर योजना इस वक्त चल रही है, कैसा प्रोडक्ट हो सकता है और ग्राहकों को किस तरीके से इसका फायदा होगा?
आप शायद मिनिमम एश्योर्ड रिटर्न स्कीम के बारे में आप पूछ रही हैं।
जी।
ये एक्चुअली हमारे पीएफआरडी एक्ट में एक हमारा रिक्वायरमेंट था कि हम लोग इस तरह का एक स्कीम अपने कस्टमर को दे दें, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारे कस्टमर हैं, सिर्फ पेंशन मार्केट में नहीं, चाहे इंश्योरेंस मार्केट में हो या जो भी हो, कि जो चाहते हैं एक मिनिमम गारंटी, चाहे मार्केट कंडीशन जो भी हो, कम से कम उतना रिटर्न उनको मिल जाए।
जी।
तो इसको मद्देनज़र रखते हुए हम लोग ने हमारे पेंशन एडवाइजरी कमेटी के पास हमारे प्रपोजल लेके गया था। उन्होंने कमेटी फॉर्म किया था, कमेटी का रिकमेंडेशन भी आया है, चाहे किस तरह का गारंटी आप देना चाहेंगे, एक मिनिमम पॉजिटिव रिटर्न गारंटी या सिर्फ कैपिटल गारंटी। तो उन्होंने बोला कि नहीं, एक इंटरेस्ट मिनिमम एक इंटरेस्ट रेट का आप लोग गारंटी करो, और ये सिर्फ फिक्स्ड इंटरेस्ट रेट गारंटी नहीं करके आप लोग फ्लोटिंग गारंटी भी दे सकते हो, ताकि मार्केट के हिसाब से ये गारंटी आगे पीछे हो।
जी।
एंड ये एक नॉमिनल जो रिटर्न है वही आप लोग दीजिए।
जी सर।
रियल रिटर्न देने के लिए आपको इंडेक्स लिंक्ड इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ चाहिए, जो हमारे मार्केट में बहुत कम है। तो आप लोग एक नॉमिनल रिटर्न दीजिए। जैसे मैं बोला कि चाहे जो भी कंडीशन हो मार्केट का, हम चार परसेंट रिटर्न देंगे। लेकिन इसमें और कुछ मुद्दा है जो सोचने वाली बात है कि इसमें लोग आके इमीडिएटली विड्रॉ नहीं कर सकते हैं, उनको कम से कम पाँच साल या दस साल इस स्कीम में रहना पड़ेगा, और उस स्कीम में रहेंगे तभी जो है उनको ये मिनिमम रिटर्न का फ़ायदा मिलेगा।
Okay sir. जी। हम्म हम्म। ओके सर।
दूसरा है कि अभी हमारे जो फंड मैनेजर है, इन लोग सिर्फ पास थ्रू एजेंसी जैसे हैं, उन लोग के पास पैसा जाता है, पैसा लेते हैं, इन्वेस्ट करते हैं और कस्टमर को रिटर्न देते हैं।
हम्म। जी।
लेकिन आज जैसे ही हम बताते हैं उनको कि भाई आपको एक मिनिमम गारंटी देना है, ऑब्वियसली उसके लिए एक कॉस्ट अलग से, गारंटी कॉस्ट जिसको बोलते हैं, वो गारंटी कॉस्ट कस्टमर को पेमेंट करना पड़ेगा।
बिल्कुल सर। हम्म। हम्म।
तो ये एक ऑप्शन है, अगर कस्टमर चाहते हैं कि नॉर्मल NPS में वो रहे विदाउट गारंटी, वो उनकी चॉइस है।
हम्म। तो कर सकते हैं। हम्म हम्म।
हाँ, अगर वो चाहते हैं कि नहीं, अगर चार परसेंट गारंटी या दो परसेंट गारंटी वो भी मेरे लिए ठीक है अंडर एनी कंडीशन, तो वो भी ठीक है।
हम्म। हम्म। ये एक हम्म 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 जी।
अभी इसको जो है हमारे कमेटी का जो सुझाव है, इसको लेके हम लोग एक आरएफपी फ्लोट करेंगे, और एक्चुरियल फर्म्स का इनपुट्स इधर बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ कैपिटल एडिक्वेसी का solvency of the pension fund, ये सब का इशू भी, मुद्दा भी इसमें शामिल हो सकता है।
ओके। जी। हम्म। बिल्कुल sir। हम्म।
तो इसीलिए उनको हम लोग।
बिल्कुल, कुल मिलाकर सर आपसे ये समझ में आ रहा है कि तैयारी पूरी तरीके से है और उम्मीद की जा रही है कि ऐसी कोई अच्छे मिनिमम गारंटी वाली pension scheme भी ग्राहकों के सामने रहे, जो एक बेटर चॉइस उनके लिए भी हो कि वो कहां पर निवेश करना चाहते हैं। कई सारे मुद्दों पर सुप्रतिम जी आपने हमारे दर्शकों के लिए NPS से जुड़ी बारीकियों को लेकर आज बातचीत की है। आप हमारे साथ Zee Business पर Money Guru कार्यक्रम में शामिल हुए, उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद। Thank you.
इसी के साथ आज के शो में बस इतना ही। वक्त एक छोटे से ब्रेक का हो गया है। देखते रहिए Zee Business.